दिल्ली के लोगों को परिशान करने में कोई कसर नी छोड़ी इन्होंने दिल्ली सरकार के बहुत सारे काम रोके लोटने के बाद अभी कुछ दिन पहले आपने देखा कि मैं और आतीशी जी कुछ सड़कों का मुआइना करने के लिए निकले लोगों की शिकायते आ रही थी कि उनके एरिया की सड़के खराब हो गई हैं इन्होंने नॉमल सड़कों का मेंटेनेंस जो होता है रूटीन मेंटेनस वो भी इन लोगों ने बंद करा दिया था तो हमने देखा कि सड़कों की हालत अच्छी नहीं थी तब मैंने आतीशी जी स से निवेदन किया था कि विधायकों के साथ और मंत्रियों के साथ सड़कों पे उतरके दिल्ली की सारी जो पी ड़ुडी की सड़कें उनका मुआइना किया जाए और जो जो खराब हैं उनको तुरंत प्रभाव से ठीक किया जाए इस बारे में मैंने आतीशी जी को चिठी भी लिखी थी तो मुझे खुशी है कि इन लोगों ने सारी हमारे पार्टी के विधायकों ने लीडर्ज ने और मंत्रियों ने सड़क पे उतरके रात दिन वो इंस्पेक्शन किया है और सड़कों का मुआइना किया है और कितनी खराब है कौन-कौन सा काम करने की जुरूर है उस सारी रिपोर्ट एक बनाई है और रिपेर का काम भी शुरू हो गया रिपेर का रिकार्पेटिंग का तो मैं आतीशी जी से कहूंगा कि एक बर ही आपको वो बता दे जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारतिय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने आम आदमी पार्टी के खिलाफ हमारे मुख्या अर्विन केजरिवाल जी के खिलाफ शड्यंत्र रचकर एक जूटे केस में फसा कर अर्विन केजरिवाल जी को छे महीने तक जेल में रखा इस शड्यंत्र का मकसद ही था कि किसी भी तरीके से जो अच्छे काम दिल्ली की सरकार कर रही है, अर्विन केज रिवाल जी की सरकार कर रही है, उन कामों को रोका जाए। और हमने देखा कि किस तरहां पिछले 6 महीने से दिल्ली के आम लोगों के day-to-day कामों को रोका गया लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि भारतिय जन्ता पार्टी का कोई भी शड्यंत्र सफल नहीं हो पाया सुप्रीम कोट ने हमारे मुखिया अर्विन केजरिवाल जी को जमानत दी बहुत स्ट्रॉंग टर्म्स में केंद्र सरकार को लताड़ा अर्विन जी के बेल पे बाहर आने के बाद वो और हम इंस्पेक्शन करने के लिए प्री ड़ी डी की कई सड़कों पे गये थे मुझे उन्होंने एक पत्र भी दिया दिल्ली विधान सभा में पीड़ी की सड़कों की रिपेर मेंटेनन्स को लेके उसके बाद से दिल्ली की सरकार तुरंत प्रभाव से युद्ध सतर पर पीड़ी की सड़कों को ठीक करने का काम कर रही एक आल मिनिस्टर्स मीटिंग ब पीड़ी की सड़कों का मुआइना किया पीड़ी के पास दिल्ली की चौदा सो किलोमेटर की सड़के हैं और कुल मिलाके साथ हजार किलोमेटर का लेन लेंथ इन सड़कों का है तो एक हफ़ते के टाइम स्पैन में ये साथ हजार किलोमेटर की लेन लेंथ की सड़कों का इ अप्लोड किया गया, जो इन इंस्पेक्शन से निकल कर आया है, वो मैं आप से शेर करना चाहूंगी, और नेक्स टेप्स क्या-क्या है, इस इंस्पेक्शन से 89 रोड्स को पूरी तरहां से री-कार्पिटिंग और री-स्ट्रेंदनिंग के लिए अइडेंटिफाई किया गय है, और आने वाले कुछ दिनों में ही इनका काम इन 74 सड़कों का शुरू हो जाएगा, पंदरा सड़कों का टेंडर इन प्रोसेस है, और जैसे ही टेंडर कंप्लीट होगा विदिन फ्यू वीक्स, इन रिमेरिंग 15 सड़कों का भी काम शुरू हो जाएगा, कुछ ऐसी को री-carpet करने की जरूरत नहीं है, पूरी सड़क को बनाने की जरूरत नहीं है, कुछ patches हैं, कहीं पे 100 मीटर सड़क खराब है, कहीं पे 50 मीटर सड़क खराब है, तो patchwork के लिए 253,000 square meters को identify किया गया है PWD की सड़कों में, मुझे खुशी है यह बताते हुए, कि within the last week itself, इस म already हो चुका है, और बाकी का हमारा target है, that by 31st October, remaining जो patchwork है, उसको भी पूरा किया जाएगा, इस inspection में 6,671 pot holes को identify किया गया, जिसमें से 3,454 को already भर दिया गया है, और जो remaining 3,217 है, उनको भी आने वाले कुछ दिनों में repair कर दिया जाएगा, हमारी एक inspection में ये भी एक बात निकल के आई, कि कई सारी सड़कें damaged हैं क्योंकि वहाँ पर DMRC का काम चल रहा है, सराय काले खान के area में RRTS का काम चल रहा है, DISCOMS ने कई जगा अपनी lines ले करी हैं, तो जहाँ जहाँ पर किसी अन्य agency के काम के द्वारा की वज़े से सड़कें टूटी हुई हैं, within the next few days, इन सारी agencies के साथ हम PWD की meeting करवाएंगे, so that जहाँ पर DMRC ने repair करना है, उसको भी तुरंट शुरू करवाया जाएगा, जहाँ पर RRTS ने repair करना है, उसको भी तुरंट करवाया जाएगा, एक सड़क के बारे में specifically मैं detail शेर करना चाहूंगी, और वो है न्यूरोतक रोड, न्यूरोतक रोड जो टिक्री बॉर्डर जाती है, नांगलोई metro station से मुंडका होते हुए, वो शायद आज के दिन में दिल्ली की सबसे खराब हालत में सड़क है, उसका reason ये है कि न्यूरोतक रोड के interior में बहुत सारी unauthorized colonies भी हैं, वहाँ पर population बहुत बढ़ी है, so over time जो वहाँ से पानी निकल कर आता है, उसको accommodate करने के लिए न्यूरोतक रोड का जो drain है, उसकी capacity कम पढ़ रही है, दूसरा, इस साल मॉनसून में तकरीबन नॉर्मल से दो गुना बारिश हुई है, नॉर्मली मॉनसून में दिल्ली में 600 mm बारिश होती है, इस बार 1000 mm से भी ज़्यादा बारिश हुई, तो इसको ध्यान में रखते हुए, न्यूरो तक रोड पे एक नया drain PWD द्वारा बनाया जा रहा है, ये drain नांगलोई मेट्रो स्टेशन से टिक्री बॉर्डर तक होगा, ये दो पार्ट्स में होगा, नांगलोई मेट्रो स्टेशन से ड्रेन का एक हिस्सा हिरन कुदना ड्रेन में जाएगा, और दूसरी तरफ से टिकरी बॉर्डर से ड्रेन का दूसरा हिस्सा भी हिरन कुदना ड्रेन में आएगा ये एक long term solution है कि आने वाले समय में new rotakrol पे पानी ना आए और उसकी वज़े से सड़क खराब ना हो इसके लिए 183 करोड रुपीज का sanction PWD ने दिया है फ्राइडे को एक expenditure finance committee की meeting में तो चार हफ़ते के अंदर अंदर इस drain पर भी काम शुरू हो जाएगा और इन पैरलल new rotak road की भी relaying का काम जहां जहां गड़ी हैं जहां पे भी पूरे patches करनी हैं जहां पे concreting करनी हैं उसका काम होगा अर्विंद केजरिवाल जी अब जेल से बहरा गए हैं और उनके मार्ग दर्शन में युद्ध स्तर पर दिल्ली के जो जो रुके हुए काम हैं वो दिल्ली सरकार द्वारा किये जा रही हैं और आगे भी करवाए जाए हैं मैं दिल्ली के लोगों को ये आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारी अब लगबग 10 साल हो गए सरकार चलाते हुए और आप लोगों ने देखा होगा कि पहले 9 साल में आपको किसी भी तरह की हमने तकलीफ नहीं आने दी चाहे वो सड़के हो चाहे वो अस्पतालों का वो हो बिजली हो हर तरह की सुविधा हमने दिल्ली के लोगों को देने की कोशिश की इन फैक्ट पूरे देश के अंदर जो सुविधाएं आज दिल्ली के लोगों को पिछले 10 साल से मिल रही है वो उस किसम की सुविधाएं पूरे देश में कहीं नहीं मिल रही हैं लेकिन पिछले एक साल के अंदर आप देख रहे हैं कि किस तरह से एक के बाद एक के मंत्रियों को जेल में डाल दिया इन्होंने दिल्ली को ठप करने की कोशिश की दिल्ली के काम रोकने की कोशिश की दिल लोगों को हैं, मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूँ, उन सब की तरफ हम लोग अब ध्यान दे रहे हैं और आपकी समस्याओं का निवारंग करना हमारा फर्ज है, मुझे पता चला है कि दवाईयों की कमी बहुत जादा हो रही है, अस्पतालों में और महला क्लिनिक में इन के अंदर उसको फ्री लाज होता था, वो बंद कर दिया, इन्होंने सडकों का रिपेर बंद कर दिया, इन्होंने ओल्ड एज पेंशन बंद कर दी, इन्होंने इस तरह से कई सारे काम हैं, कई होम गार्ड्स की और कई लोगों की तंखाएं बंद कर दी, वो सारे कामों पे अब हम लग गए हैं, जो जो दिक्कतें, जो काम बंद किये गए, आतीशी जी से मैंने कहा है, ये हमारी सरकार उन सारे कामों को चालू कराएगी, और जो समस्याएं लोगों को हुई इसकी वज़े से, वो अब समस्याओं का निवारन करने की कोशिश करेंगे. सर्थ, आज एक और रेट भी है, आपी के, आमानी पाटी के सांसर है, राचे सभा के, उनके उपर एडी की रेट भी है। संजीव वरोडा के ओपर एडी की रेड कर दी, तो यह कोई भृष्टाचार के खिलाफ जाच थोड़ी चल रही है। यह तो ऐसे लग रहा है जैसे प्रधान मंत्री जी एक पार्टी के पीछे पढ़ गए हैं बुरी तरह से, और जितनी उनके पास ताकत है, एजनसीज हैं हैं, रिसॉर्सेज हैं, सारे के सारे रिसॉर्सेज एक पार्टी को और उसके निताओं को खतम करने के उपर लगा दी हैं। लेकिन हमारे साथ भगवान है, हमारे साथ शक्ती है, तो हमने कोई गलत काम नहीं किया तो हम किस बात से डरेंगे। B.I.I. करेंगे, बदला लेंगे, बदले की कारवाई करेंगे, लोगों को जेल में डालने का काम करेंगे, निर्दोशों को जेल में डालने का काम करेंगे, और केवल और केवल अब तो पूरा देश जानता है, वो केवल एक आदमी के लिए काम कर रहे हैं, उनका एक दोस्त है कि किस तरह से लोग बेरुज़गारी से परिशान हैं, लोग महंगाई से परिशान हैं, लोग उनके भरष्टाचार से परिशान हैं, अब उनकी सच्चाई लोगों के सामने आ रही है। कि बाद की बात हैं, अभी सड़के होनी चालू हो गई, सारे काम आएंगे, कुछ काम अभी पूरे हो जाएंगे, कुछ काम उसके बाद होंगे, कई फिर नए काम भी होंगे, सारे काम होंगे। लिखिया, धनकर साब जो ठीक समझेंगे, तो उनकी चिठी पे मैं कैसे प्रतिक्रिया दे सकता हूँ? यह सड़क जो है, यह सिंबल बन गई है, एक तरह से खराब सड़क का. और इसको ठीक कराना हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है मुझे पूरी उम्मीद है इसको चनाव के पहले ठीक करा लेंगे